अगर तो आप सही तरीके से अंग्रेजी पढ़ना सीखना चाहते हैं, आपके दिल में तमन्ना है कि भाई अंग्रेजी मतलब पढ़ना हमें बहुत ज़रूरी है, पढ़ना हमें आना चाहिए ताकि लाइफ में दिक्कत ना आए हमें, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मददगार होने वाली है एक चीज़, या मैं ये कह लूँ कि इस चीज़ को अगर आप नहीं जानेंगे तो अंग्रेजी पढ़ने में बहुत दिक्कत होगी या तो आप गलत पढ़ेंगे, और वो है शब्दों का परिवार। जी हाँ, इस परिवार से आपका परिचय होना बेहद ज़रूरी है। शब्दों के परिवार की मदद से आप अंग्रेजी पढ़ना बहुत ही आसानी से सीख सकते हैं। बस कुछ मेंबर्स हैं, यानी कि शब्दों के परिवार के कुछ सदस्य हैं जिनको आप, जिनसे आपका परिचय करवा रही हूं मैं, आपको इनसे परिचय करना है, दोस्ती भी बना लेनी है, बढ़िया तरीके से आप अंग्रेजी पढ़ने लगेंगे। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इस परिवार के सदस्य की, जो कि है ए के ई। ए के ई, इसको एक पढ़ते हैं। इसके आगे कोई और अगर आप लेटर लगा दें तो उसके साथ उसकी दोस्ती हो जाती है, वो उसमें ढल जाता है और उसका उच्चारण साथ में हो जाता है। सबसे पहला सी ए के ई, तो एक के पहले सी लगा दिया, सी की हिंदी होती है, मतलब सी का उच्चारण होता है क, ये बन गया केक। क्या बन गया? केक। अरे हाँ जी, वही वाला केक जो बर्थडे पे काटते हैं और फिर सब में बांटते हैं। जी हाँ, cake. F A K E fake, F A K E fake यानी कि नकली। एल ए के ई लेक यानी कि झील। लेक का मतलब क्या होता है? झील। M A K E make, M A K E make यानी कि बनाना। T A K E take, T A K E take यानी कि लेना। स्नेक सुना है नाम? S N A K E snake यानी कि सांप। स्नेक यानी कि सांप। Break, B R A K E break यानी कि ब्रेक लगाते हैं ना गाड़ी में, ब्रेक, वही वाला break. S H A K E shake यानी कि हिलाना। शेक यानी कि हिलाना, जैसे कहते हैं मिल्क शेक है ना, मैंगो शेक। क्या करते हैं भाई? दूध और आम को साथ में मिक्स करके उसको शेक करते हैं, है ना। Awake, A W A K E awake यानी कि जागना। Mistake, M I S T A K E mistake यानी कि गलती।
Hey everyone, welcome to mera English teacher. स्वागत है आपका आज की क्लास में। मैं हूं प्रीति मैम, जैसा कि आप सभी जानते हैं, और यहां पर यानी कि mera English teacher पर आप सीखते हैं अंग्रेजी पढ़ना बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल जीरो से। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो स्वागत है भाई आपका। मैं प्रीति मैम हूं, जैसा कि आप सभी जानते हैं, और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आप अंग्रेजी पढ़ने में अगर कहीं समस्या आती है तो यहाँ पर वो वाली समस्या जो है वो सॉल्व हो जाएगी। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं। अगले परिवार के सदस्य की बात करते हैं जो कि है ए सी के, एक इसको पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं भाई? एक पढ़ते हैं, है ना। इसके साथ जो अल्फाबेट लग जाएगा, जो अक्षर लग जाएगा, ये उसके साथ हो लेगा। जैसे बी ए सी के, बैक। बी का उच्चारण ब होता है ना, तो back. H A C के, हैक। बैक का मतलब पीछे होता है, ठीक है। Hack, H A C के, hack. P A C के, pack. P A C के, पैक। पैक का मतलब क्या होता है? वो कुछ हम लोग गठरी बांधते नहीं है, सील करते हैं उसको, पैक। उसको कहते हैं पैकिंग, कहते हैं ना, पैकिंग कर रहे हैं, मतलब सामान को एक जगह समेट करके कहीं जा रहे हैं, एक जगह बांध करके। Black, B L A C के, ब्लैक, ये कलर है, यानी कि काला, काला colour, black colour, right. Crack, C R A C के, क्रैक, यानी कि दरार। जैसे कोई चीज अगर मतलब हल्की सी दरार आ जाए किसी चीज में तो कहते हैं ना कि दरार आ गई है, मतलब वो क्रैक हो गया है। क्या हो गया है? क्रैक हो गया है। एल ए सी के, लैक, क्या पढ़ते हैं? Lack. Stack, S T A C के, थोड़े बड़े शब्द भी लेंगे, है ना। ए सी के जो है अपने आप में ही तीन अक्षरों का परिवार है और ये और बहुत बड़े शब्दों को भी बनाता है, मतलब बड़े शब्दों को भी ये बनाता है, जैसे कि स्टैक है, अटैक है, इस तरीके के शब्दों को। स्टैक यानी कि ढेर, जब आप एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक चीजों को रख करके ढेर खड़ा कर देते हैं तो उसको कहते हैं, क्या कहते हैं? स्टैक कहते हैं, यानी कि ढेर। Track, T R A C के, ट्रैक यानी कि रास्ता। ट्रैक का मतलब क्या होता है भाई? ट्रैक का मतलब होता है रास्ता। स्नैक, देखिए दोनों शब्दों में बहुत फर्क है। स्नेक पढ़ाया, ए के ई का परिवार, ये है स्नैक, ए सी के का परिवार। स्नैक का मतलब होता है नाश्ता, जैसे समोसा वगैरह खाते हैं ना शाम को बढ़िया तरीके से, तो उसको कहते हैं स्नैक। आप क्या कह रहे, कर रहे हैं? स्नैकिंग कर रहे हैं, स्नैक खा रहे हैं आप। समोसा क्या है? स्नैक है, बिस्किट, समोसा, मिक्सचर जो भी है। अटैक, अगला क्या है भाई हमारे पास? हमारे पास है अगला अटैक। अटैक मतलब आक्रमण करना, कहते हैं ना कि इसने उस पे अटैक कर दिया है, मतलब आक्रमण कर दिया है।
अगला परिवार है ऐश का, ए एस एच, ऐश, इसको पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? ऐश पढ़ते हैं, ए एस एच, ऐश। इसका इस्तेमाल कैसे होता है? इसके आगे सी लगा दिया, बन गया कैश। सी ए एस एच क्या बन गया? बन गया cash. Flash, F L A S H, flash क्या बन गया? फ्लैश यानी कि चमक। वो जो मतलब अचानक से तीव्र गति से जो चमक आती है, जो लाइट आती है, कहाँ आती है भाई? ये कहाँ देखा है? फ्लैश कहाँ पर देखा है भाई? मोबाइल पर देखा है, कैमरा में, है ना? बोलते हैं ना फ्लैश लाइट जला करके फोटो ले लो, कहते हैं ना फ्लैश यानी कि चमक। रैश, आर ए एस एच क्या है? रैश। रैश का मतलब क्या होता है भाई? वो जो खरोच आ जाता है ना, जैसे मान लीजिए आप कहीं पर जा रहे हैं, आप टकरा गए और अचानक से खरोच आ गई आपको, उसको कहते हैं रैश, मतलब रेड रेड हो जाता है जो, है ना, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं रैश। मैश, मैश का मतलब होता है भाई, मैश का मतलब होता है मिलाना, ठीक है, ये नहीं होता है मैश का मतलब, मैश का मतलब होता है मिलाना। क्या होता है? मैश का मतलब होता है मिलाना। अगला है trash, T R A C H, T R A S H, trash, इसको पढ़ते हैं। ट्रैश का मतलब होता है कचरा। क्या होता है? कचरा। ट्रैश बिन आपने देखा होगा कहीं जगह पर लिखा हुआ रहता होगा, इसका मतलब है कचरा पेटी, ट्रैश बिन। बढ़ते हैं आगे, स्प्लैश, स्प्लैश, थोड़े बड़े शब्द, S P L A S H, splash यानी कि पानी की जो छप छप की आवाज होती है ना, उसको स्प्लैश कहते हैं, है ना। स्मैश, स्मैश यानी कि गरज, मतलब कोई चीज मतलब या तो गरजी या तो ढक से आके लगी, मतलब smash. Crash, C R A S H, crash यानी कि दुर्घटना। आपने सुना होगा एयर क्रैश, मतलब फ्लाइट क्रैश हो गया है ना, क्रैश लैंडिंग मतलब दुर्घटनाग्रस्त अवस्था में लैंडिंग, मतलब बेतरतीब तरीके से कोई चीज हुई। क्लैश यानी कि संघर्ष, क्लैश मतलब दो व्यक्तियों के बीच का संघर्ष, कि उन दोनों के बीच में भैया क्लैश है, मतलब लड़ते रहते हैं आपस में दोनों, क्लैश है उन दोनों के बीच में। डैश, डैश मतलब थोड़ा सा, क्या थोड़ा सा, डैश ऑफ वाटर मतलब थोड़ा सा पानी, डैश ऑफ सॉल्ट मतलब थोड़ी सी नमक कम है, थोड़ा सा नमक दो, give me a dash of salt यानी कि थोड़ा सा नमक चाहिए, राइट। अगला परिवार है ई सी के एक, इसको पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? एक पढ़ते हैं। इसके साथ किसी भी शब्द को लगा दें, ये आपका बन जाएगा जैसे कि लगा दिया हमने एन, तो ये बन गया एन ई सी के नेक। क्या बन गया? एन ई सी के नेक, यानी कि गर्दन। नेक का मतलब क्या होता है भाई? नेक का मतलब होता है गर्दन। Deck, D E C K deck. Deck का मतलब होता है जहाज की छत। जहाज पे छत होते हैं? बिल्कुल होते हैं। बड़े बड़े पानी वाले जहाज देखे हैं, बड़े बड़े, मतलब जिसमें सामान एक तरफ से दूसरी तरफ जाता है, लोग भी कई बार जाते हैं, उसकी जो छत होती है वहां उसको कहते हैं डेक, है ना। ये मतलब एक जहाज का टर्म है डेक, है ना। पेक, पी ई सी के पेक, इसको क्या पढ़ते हैं? इसको पढ़ते हैं peck. B E C K beck, क्या पढ़ते हैं? बी ई सी के बेक, इसको पढ़ते हैं। F L E C K fleck, क्या पढ़ते हैं भाई? F L E C K fleck, इसको पढ़ते हैं। बढ़ते हैं आगे, heck, H E C K heck, है ना, इसको हेक पढ़ते हैं। C E C H E C K check, यानी कि जांच। सी एच ई सी के जांच, कहते हैं ना इसका चेकअप करा लो, तो चेक यानी कि क्या होता है? चेक का मतलब होता है जांच। Wreck, W R E C K wreck यानी कि मलबा। रेक जो है मलबा को डिनोट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। Speck, S P E C K speck, क्या पढ़ रहे हैं? स्पेक, थोड़ा बड़ा वर्ड है, स्पेक पढ़ रहे हैं इसको। अगला है I S H शब्द का परिवार। F I S H fish, F I S H fish यानी कि मछली। W I S H wish, W I S H, देखिए इश इसका उच्चारण हो रहा है ना, इश। W I S H wish यानी कि तमन्ना। D I S H dish यानी कि व्यंजन। S W I S H swish, क्या पढ़ रहे हैं? Swish. S L E F I S H, थोड़ा बड़ा वर्ड, सेल्फिश, जी हाँ सेल्फिश यानी कि स्वार्थी। Punish, P U N I S H, punish यानी कि सजा देना। Vanish, V A N I S H, vanish यानी कि गायब। Polish, P O L I S H, polish, इसको क्या पढ़ते हैं? Polish. Relish, R E L I S H, relish यानी कि आनंद। जैसे मतलब ये डिश जो है आपको रेलिश कर देगी, मतलब ये चीज खा करके आपको आनंद आ जाएगा, है ना। अगला है radish, R A D I S H, radish यानी कि मूली। रेडिश का मतलब क्या होता है? रेडिश का मतलब होता है मूली, हाँ वही जिसकी सब्जी बनाते हैं, परांठे बनाते हैं जिसके, वही होता है, है ना, रेडिश। इसको क्या पढ़ते हैं? रेडिश।
तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने शब्दों के परिवार के कुछ सदस्यों के बारे में जाना, उनसे कैसे थोड़े छोटे और थोड़े बड़े शब्द बनते हैं और कैसे आप उनको याद रख के आराम से अंग्रेजी पढ़ सकते हैं, इसको हमने जाना। क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। क्लास बढ़िया लगी है, क्लास को लाइक करना है, क्लास को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बता दूं आप देख रहे हैं mera english teacher, जहां पर आप सीखते हैं अंग्रेजी पढ़ना बेहद ही आसान तरीके से। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching, stay tuned to mera english teacher.